Hello everyone, welcome to GNB HONS CLASSES। आज की इस वीडियो के अंदर हम बात करेंगे ageing के बारे में। देखिए, ये टॉपिक आपकी ageing की थ्योरी के अंदर है। ये टॉपिक बहुत इजी भी है, फिर आपको क्या लिखना है इसके लिए भी थोड़ा सोचना पड़ेगा। तो नोट्स के साथ साथ हम डिस्कस करेंगे, बहुत इंटरेस्टिंग भी है। Ageing, सबसे पहले हम बात करेंगे इस टॉपिक में कि ageing क्या होता है उसके बारे में हम बात करेंगे। Ageing, ageing होने से एनिमल में ageing की रोल क्या हो, ठीक है ना, ageing की वजह से क्या हो रहा है अच्छी चीज़ उसके बारे में बात करेंगे। Ageing होने के कॉजेज़ के बारे में बात करेंगे, क्योंकि देखिए हम सबको लगता है कि तो टाइम रिलेटेड डिटोरिएशंस हो रहा है, जैसे जैसे टाइम बढ़ता है कोई भी ऑर्गेनिजम्स की बॉडी की फंक्शनिंग वगैरह वो सारे के सारे डिटोरेट होता है, डिक्रीज करता है फंक्शन करने में, वो तो पता है। लेकिन कैसे हो रहा है उनका कोई सटीक आज तक तो ऐसा कोई थ्योरी नहीं है, लेकिन बहुत सारे थ्योरी है ऐसे बताते हैं, ऐसे भी हो सकता है, वैसे भी हो सकता है, ठीक है ना। ये सारे चीज़ों को हमको देखना पड़ेगा। Cause of theory and theory of ageing, कुछ होता है प्रोग्राम्ड थ्योरी मतलब कि, और कुछ होता है कि डैमेज्ड थ्योरी, कुछ होता है तो और कुछ होता है कि कुछ बॉडी के अंदर कुछ चीज़ें डैमेज होने की वजह से भी वो हो जाता है इसी तरीके से, ठीक है। आप ageing को जैसे सोचोगे, जैसे मेरी फ़ोटो देख रहे हो, मेरी बगल वाली फ़ोटो देख रहे हो, ठीक है ना, और आपकी फ़ोटो सोचिए, तो इस तरीके से आप लोग यंग है, हम लोग मिड एज ग्रुप में हैं और बुढ़े लोग होंगे, ठीक है ना। इंडिया के अकॉर्डिंग ageing का मतलब है कि रिंकलनेस आना, स्किन रिंकल हो जाना, इस तरीके से स्किन है ना। और क्या है, हेयर ग्रे हो जाना, ग्रे हेयर होना मतलब कि हालाँकि आजकल छोटे बच्चे की भी हो जाता है, फिर भी हम ऐसे मान के चलते हैं। तो उसी तरह से और इम्यून सिस्टम्स डाउन होना, डाइजेस्टिव मतलब कि अभी आप लोग जो भी खाओगे तो डाइजेस्ट करने की कैपेसिटी उतना हाई रहता है, लेकिन धीरे धीरे डाइजेशन की कैपेसिटी भी डिटोरेट करता है, ठीक है ना। सो यदि हम बात करेंगे सिंपल लैंग्वेज में कि ageing क्या होता है, ageing can be defined as the time related deteriorations. Time के अकॉर्डिंग बॉडी फंक्शनिंग जो होता है धीरे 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 डिटोरिएट करता है अब द फिजियोलॉजिकल फंक्शंस, जो कि फिजियोलॉजिकल फंक्शन जैसे कि मैंने बात की डाइजेशन आपकी स्लो डाउन हो जाएगा, कान को जो, जो, जो हियरिंग की जो कैपेसिटी होता है ना वो भी डाउन डिक्रीज हो जाता है। आपके घर में मान लीजिए कोई रहे होंगे बूढ़े लोग, आप, आपको पता होगा, आए मतलब कि चश्मा लगने लग जाएगा, समझ रहे हो ना। ऐसे भी बहुत सारे फिजियोलॉजिकल फंक्शन होता है। Necessary for survival and fertility, ageing जो होता है वो सर्वाइवल एंड फर्टिलिटी के लिए भी ज़रूरत होता है। Ageing होगा तो अल्टीमेटली ageing के बाद उनकी क्या होता है, डेथ रहता है, जो नेचुरल डेथ हम सोचते हैं। तो डेथ होना भी तो अच्छी बात है ना, नहीं तो आ, इतना ऑर्गेनिज्म अर्थ के अंदर रहेंगे कैसे, ठीक है। सो ageing की और एक डेफिनेशन देखिए, it is the programmed loss of physiological function that increase the probability of death, ठीक है। ये प्रोग्राम्ड है, पहले से प्री ऑक्यूपाइड है, मतलब ऐसे ही होना ही चाहिए, ठीक है। Ageing start after the attainment of the sexual maturity. जो हायर ऑर्गेनिजम्स होते हैं, जैसे हम लोग हो गए हैं, क्योंकि हम लोअर ऑर्गेनिजम्स के बारे में भी बात करेंगे, लोअर ऑर्गेनिजम्स के केस में रीजनरेशन करके एक पावर है, तो इसलिए उनके केस में ageing आपको उतना अच्छे से देखने को नहीं मिलेगा। जैसे जैसे आप एनिमल किंगडम से पोरीफेरा के अंदर जाओगे ना, उनकी रीजनरेशन कैपेसिटी बहुत हाई है, ठीक है।
और जो प्रोटोजोआन्स होते हैं, प्रोटोजोआन्स तो इमोर्टल है क्योंकि वो यूनिसेलुलर होते हैं, ठीक है। नेचुरल डेथ तो उनका होता ही नहीं है क्योंकि वो बाइनरी फिशंस में दो हिस्सों में डिवाइड हो जाएंगे, जो पेरेंट सेल था वही उनकी बॉडी तो बच्चे के पास ही है। तो ऐसे आप पेट्रोल डाल के आग लगाओगे उनका डेथ हो जाएगा, लेकिन नेचुरली डेथ नहीं होता है, समझ रहे हो ना। तो ये मोटा लो हो गए हैं। तो इस, इसी तरह से जैसे जैसे आप आगे चलोगे, जैसे देखिए ब-, हायर वर्टिब्रेट्स की जब हम बात करेंगे, कछुआ, ठीक है, टर्टल जो होता है उनका तो मतलब कि 300-400 साल से होता है। गालापागोस आइलैंड में जो था उनका इतने साल रहता है क्या, अ, जो लाइफ स्पैन। लेकिन हम लोगों का, अ, लगभग 120 ह्यूमन की मान लीजिए कुछ बर्ड्स होते हैं 150, अ, इतना साल रहता है, उससे तो ज़्यादा नहीं होता है, ठीक है। तो इसलिए, आ, ageing की जो सेक्सुअल मैच्योरिटी ये हायर ऑर्गेनिजम्स के बाद होता है। देखिए रोल ऑफ ageing, जैसे मैंने बात की थी कि if cell generation power ageing के कब होता है, देखिए नॉर्मली क्या होता है हमारे बॉडी के अंदर इस तरीके से सेल बनता रहता है, ओल्ड सेल के डेथ होता है, न्यू सेल बनता रहता है। जब छोटे बच्चे होते हैं, आपने मार्क किए होंगे, एक महीना दो महीना चार महीना बच्चे जो होते हैं ना कितने फास्ट वो ग्रो करते हैं। शायद आपने इस महीने में दिखेंगे तो दूसरे दो तीन महीने के बाद जाओगे तो और कुछ एक्टिविटी मतलब उनका डेवलप हो रहा होगा। तो इसलिए उनके केस में जो सेल की जो ग्रोथ होता है बहुत ज़्यादा होता है, डेथ की कंपैरिजन में ग्रोथ बहुत ज़्यादा है। एडल्ट आप लोग जैसे हैं तो अभी क्या है, तो अभी, अ, बराबर है, जितना सेल बन रहा है उतना सेल डेथ हो रहा है। जो ageing process जो हो जाएगा उसके बाद क्या होता है, डेथ ज़्यादा होता है, बनता लेस है, समझ रहे हो ना। रीजनरेशन कैपेसिटी धीरे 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 स्लो हो जाएगा। So then there is no sign of ageing, तो यहाँ पर ageing की कोई साइन नहीं होता है। Regeneration in case of invertebrates, जैसे कि स्पॉन्जेस, कोरल लीव्स हो गया, उनके पास में no sign of ageing because here constant regeneration उनके पास होता रहता है, जो पार्ट लॉस हुआ फिर रीजनरेट हो जाएगा, तो इसलिए उन ओल्ड ही उन्हें नहीं होने देंगे वो लोग। फिर वर्टिब्रेट्स के बारे में बात करेंगे, fish, bird, reptiles, they have long life spans, continuous, continuous to grow throughout their life, comparatively less generation, generation as compare to higher vertebrates. जैसे कि टॉर्टोइज की 200 से 300 साल हो गया, बट, uh, मैमल्स के केस में यदि हम बात करेंगे, हमारे केस में ये ageing अच्छे खासा आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। जो वाइल्ड एनिमल्स होते हैं ना, आपको कभी-कभी ऐसे पूछा जाता है जो एमसीक्यू के दौरान, वाइल्ड एनिमल में आपको भी, ए, क्या ageing दिखने को नहीं मिलेगा। क्यों? क्योंकि उनके केस में क्या होता है ना, वो उनकी पर्टिकुलर एज से पहले उनका डेथ हो जाता है। मान लीजिए प्रीडेशन हो गया, मान लीजिए फूड की स्कैरिटी हो गया, तो ऐसे ही उनका डेथ हो जाएगा, मतलब कि नॉर्मल डेथ ना होके इस तरीके से एक्सीडेंटल डेथ हो जाएगा। इसलिए उनके केस में भी आपको ageing स्टडी करना थोड़ा सा डिफिकल्ट है, ठीक है, ये वाइल्ड एनिमल के लिए, क्योंकि आपको लगेगा कि उनके केस में भी ageing होता है, लेकिन इनके केस में आप ageing हो, मतलब होने तक टाइम ही नहीं देते हैं, ठीक है, उससे पहले उनका डेथ हो जाता है।
फिर हम बात करेंगे causes of ageing. Ageing होने की बहुत सारे कॉजेस है, बहुत सारे थ्योरी भी इसके लिए है, इसलिए हम पढ़ेंगे। जैसे कि हमारे बॉडी के अंदर मेटाबॉलिज्म होता है, जैसे पता है आपको कि हम लोग खाना लेते हैं, ऑक्सीजन लेते हैं, तो माइटोकॉन्ड्रिया, यहाँ पर ग्लाइकोलाइसिस, क्रेब्स साइकिल, ये मेटाबॉलिक रिएक्शन चलता है, इसलिए तो एटीपी बनता है ना। तो वही मेटाबॉलिक बाई प्रोडक्ट्स कुछ रहता है जो कि क्या करेंगे, सेल की मेम्ब्रेन को डैमेज करेंगे, ठीक है। एक्यूमुलेट जेनेटिक जो चीज़ें रहता है डीएनए वगैरह, उसको डैमेज करेंगे, तो इसको हम रिएक्टिव ऑक्सीजन स्पेसीज या फ्री रेडिकल्स कहते हैं। वो बॉडी के अंदर यदि ज़्यादा बन जाएगा तो स्टिमुलेट करेगा ageing करने के लिए, वो और ज़्यादा स्टिमुलेट करेगा, ठीक है। और कुछ रहता है जेनेटिक प्रोग्राम ageing, कुछ जीन ऐसे रहते हैं वो ageing करने के लिए ही है, ठीक है। टॉर जीन हो गया, टी एफ जीन हो गया, ठीक है, एम टॉर जीन हो गया, टी एफ जीन हो गया। और कुछ डाइट और सोशल लाइफ्स होता है जो कि ageing के लिए रहता है, जैसे डॉक्टर लोग प्रेस्क्राइब करते हैं ना, विटामिन सी, विटामिन ई ज़्यादा लीजिए, एंटीऑक्सीडेंट की तरफ आपके ageing को रोकेगा, ठीक है। इंसुलिन पाथवे जो रहता है, मतलब कि कुछ एंडोक्राइन थ्योरी रहता है, उसके बारे में हम देखेंगे कैसे ये भी ageing को प्रमोट करता है। और क्रोमाटिन जैसे टेलोमरेज की बात करेंगे इस तरीके से। ये तो कॉजेस हो गया क्यों ageing होता है, वही कॉजेस को समझने के लिए थ्योरीज होता है। थ्योरी दो तरीके के होता है, एक ठीक है बॉडी के अंदर ऑलरेडी ये चीज़ें हैं, वो टाइम के अकॉर्डिंग वो चीज़ें होगा। लेकिन डैमेज्ड एंड एरर थ्योरी क्या होता है, एक एक्सीडेंटली यदि वो चीज़ रहेगा then it will causes the, मान लीजिए ऐसे तो नॉर्मली म्यूटेशंस नहीं होता है, मान लीजिए किसी बंदा का म्यूटेशंस हो गया कोई भी एक्सटर्नल कॉजेस की वजह से, then that will causes the ageing, ठीक है। सो डैमेज्ड और एरर थ्योरी एक रहता है और प्रोग्राम थ्योरी। तो यहाँ पर free radical and wear and tear देखेंगे एंड प्रोग्राम थ्योरी के अंदर एंडोक्राइन थ्योरी देखेंगे, इसमें हम इंसुलिन के बारे में बात करेंगे, जेनेटिक ageing थ्योरी जिसमें हमने डीएनए टेलोमरेज के बारे में बात करेंगे, ठीक है। अच्छा, तो आइए देखेंगे सबसे पहले free radical theory. Free radical जैसे मैंने आपको बताई थी कि बॉडी के अंदर मेटाबॉलिज्म चल रहा है, मेटाबॉलिज्म चलने के बाद जो ऑक्सीजन बाई प्रोडक्ट्स होता है, ठीक है, ऑक्सीजन, ऑक्सीजन सुपर ऑक्साइड, तो बॉडी के अंदर कुछ हाइड्रोजन पेरोक्साइड एंड ओ एच, ठीक है ना, एच टू ओ टू, यदि ये बॉडी के अंदर उनकी अमाउंट ज़्यादा हो जाएगा, क्योंकि नॉर्मल क्या होता है उसको डिजल्व करने के लिए हमारे बॉडी के अंदर भी एंटीऑक्सीडेंट जैसे मतलब एंजाइम्स होते हैं, सुपर ऑक्सीडेज, डिसम्यूटेज, ठीक है, आ, वो भी बनता है। लेकिन मान लीजिए वो नहीं बन रहा है और फ्री रेडिकल्स की अमाउंट ज़्यादा हो रहा है, उस केस में क्या होगा, सेल की मेम्ब्रेन डैमेज हो जाएगा, सेल, सेल के अंदर डैमेज और बढ़ जाएगा। तो इसलिए क्या होता है, तो फ्री जो रॉस रहता है, ठीक है, फ्री रेडिकल्स जो रहता है, that will causes the ageing. लिखिए, during normal metabolic action certain product जैसे कि ऑक्सीजन बाई प्रोडक्ट जो रहता है जिसको हम रॉस कहते हैं, रिएक्टिव ऑक्सीजन स्पेसीज। रॉस की फुल फॉर्म होता है रिएक्टिव ऑक्सीजन स्पेसीज, ठीक है। अच्छा, जैसे कि example O H and H two O two, hydrogen peroxides, ठीक है ना। सो रस देन ageing इंक्रीजेस, यदि बॉडी के अंदर उनकी अमाउंट बढ़ जाएगा तो ageing भी इंक्रीज होगा। सो इसलिए हम क्या करते हैं, एंटीऑक्सीडेंट देते हैं। Vitamin E and vitamin C वाला खाना यदि आप खाओगे ना तो ageing उतना ज़्यादा नहीं रहेगा। तो शायद आपने देखे होंगे कुछ क्रीम होता है ना, क्रीम होता है उसमें लिखा जाता है कि विटामिन सी है, विटामिन ई है, सी तो नहीं, ई ऐसे कुछ करके लिखा है। आपको खाने से वो चीज़ रहेगा, क्रीम लगाने से नहीं, ठीक है ना। अच्छा, जो कि एंटी ageing के वाला प्रॉपर्टी वाला ऐसे बोलते हैं, लेकिन आपको खाना पड़ेगा, ठीक है। सो जैसे कि रेडिएशन और ऑक्सीजन, रिएक्टिव ऑक्सीजन स्पेसीज जो कि मेटा, नॉर्मल मेटाबॉलिज्म से बनता है, तो hydrogen peroxide and hydroxyl radicals. हमारे बॉडी के अंदर एंजाइम्स रहता है कैटालेज एंड सुपर ऑक्साइड डिसम्यूटेज, तो उसको वो क्या करते हैं, डिस्ट्रॉय कर देते हैं। लेकिन मान लीजिए उनकी अमाउंट बॉडी में डिक्रीज हो गया, ठीक है, तो, तो क्या होगा, ageing हो जाएगा। यानी कि एच टू ओ टू के अमाउंट बढ़ गया, कैटालेज एंड आपका सुपर ऑक्साइड डिसम्यूटेज इसके अमाउंट घट गया, तो क्या होगा, अल्टीमेटली ageing हो जाएगा, ठीक है। उसको कंट्रोल करने के लिए मोर रस डिग्रेड तो लेट ageing. यदि आप किसी भी वजह से कैटालेज एंड सुपर ऑक्साइड डिसम्यूटेज की अमाउंट बॉडी के अंदर बढ़ाओगे तो ageing भी घट जाएगा, ठीक है। एंटीऑक्सीडेंट की जैसे बात करेंगे, हाई रस रेडियो जो रस रहेगा तो फास्ट ageing होगा, लो रस रहेगा तो स्लो ageing होगा। वैसे हाई एंटीऑक्सीडेंट रहेगा तो स्लो ageing होगा, क्योंकि हाई एंटीऑक्सीडेंट यदि रहेगा वो रस स्पेसिस को जो रहेगा, हाइड्रोजन पेरोक्साइड्स हो गया या ठीक है ना OH हो गया, उसको तो वो डिस्ट्रॉय कर देगा ना, तो इसलिए लो एंटीऑक्सीडेंट रहेगा यदि बॉडी के अंदर फास्ट ageing रहेगा, ठीक है। अच्छा, तो उसके बाद हम सेकंड थ्योरी देखेंगे, wear and tear theory. Wear and tear का मतलब होता है कि जैसे कि मान लीजिए जैसे हम लोग क्या होते हैं, यंग छोटे बच्चे, यंग एडल्ट, इस तरीके से चीज़ें रहता है। तो बॉडी के अंदर हमेशा कुछ ना कुछ चीज़ें जैसे इंजरी हो गया, हो रहा होता रहता है, ठीक है। और बॉडी यदि ज़्यादा स्ट्रेस की फैसिलिटी रहेगा, मान लीजिए एक एग्जांपल से हम समझेंगे, जैसे मान लीजिए कोई भी एक प्लास्टिक की चीज़ हो गया, प्लास्टिक चेयर हो गया, कुछ भी, तो यदि आपने उसको घर से बाहर ऐसे फेंक दोगे तो कॉन्स्टेंटली वो सनलाइट उसके अंदर आ गया, फिर दिन की सनलाइट हो गया, रात में कोल्ड लाइट हो गया, तो उनमें क्या हो रहा है, चेंजेस हो रहा है। तो इसका मतलब, कहने की मतलब ये है कि बॉडी जो कॉन्स्टेंटली कुछ ना कुछ चीज़ें के कांटेक्ट में आ रहा है, को, को हीलिंग मतलब कि इंजर हो रहा है, हीलिंग कर रहा है, इंजर हो रहा है, हीलिंग कर रहा है, ठीक है ना। तो ऐसे करने से क्या होता है, कुछ ना कुछ म्यूटेशन होने की भी चांसेस रहता है, एंड वही म्यूटेशंस फर्दर क्या करेगा, ageing करने की भी एफिशिएंसी। तो नॉर्मली जो एंजाइम्स रहता है उनकी एफिशिएंसी ग्रेजुअली डिक्रीज हो जाता है, जिस वजह से क्या होगा, फॉल्टी जीन की अमाउंट बॉडी में इंक्रीज हो जाएगा and that leads to ageing. तो भी वो भी ageing करने की कोशिश करता है। जैसे कि आपने, मैंने प्लास्टिक चेयर वाला एग्जाम्पल आपको दिया, आप समझ पाओगे।
घर में आप ऐसे रखोगे तो लंबे टाइम उनका लॉन्जिविटी ज़्यादा रहेगा। मान लीजिए जैसे बाहर फेंक दोगे, बारिश होगा, सनलाइट होगा, ठीक है ना, तो ऐसे होते हुए होते हुए वो एक दिन आएगा वो एकदम ख़त्म हो जाएगा, ठीक है ना। कोई भी चीज़ें है आप तो ऐसे ही ह्यूमन की बॉडी भी ऐसे ही होता है, ठीक है ना। बार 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 स्ट्रेस आने से वजह से इस तरीके से रहेगा। तो एनवायरमेंटल स्ट्रेस हो सकता है या तो कोई आ, मतलब कि लाइफस्टाइल डिसऑर्डर स्ट्रेस भी हो सकता है, ठीक है। नेक्स्ट बात करेंगे जेनेटिक थ्योरी के बारे में, जैसे कि P fifty three telomerase and P fifty three. पहले पी फिफ्टी थ्री के बारे में बात करेंगे। पी फिफ्टी थ्री क्या होता है देखिए, जैसे आपको पता होगा हमारे जो सेल साइकिल होता है ना, एक सेल से दो सेल बनने के लिए यहाँ पर इंटरफेज होता है जो कि G one S G two इस तरीके से होता है। एक फेज से दूसरे फेज को जाने के लिए कुछ रहता है क्या, आपकी चेक पॉइंट रहता है। क्यों? क्योंकि ये दिखता है कि सारे चीज़ें सही है नहीं, क्योंकि एस फेज में डीएनए रेप्लिकेशन होगा, डीएनए रेप्लिकेशन बराबर होना चाहिए। मान लीजिए वही फेज में कोई डीएनए में प्रॉब्लम हो गया तो जब भी एक बार एक से दो बन गया, मतलब दो फल्टी सेल बन जाएगा, फिर वही साइकिल कंटिन्यू होगा। तो इसलिए हमेशा चेक किया जाता है सबसे सब कुछ सही है या नहीं है। पी फिफ्टी थ्री एक ऐसा मतलब कि जीन है जो कि एक्टिवेट होगा जब भी डीएनए डैमेज होता है, यानी कि डीएनए डैमेज नहीं हुआ है पी फिफ्टी थ्री एक्टिवेट नहीं होगा। यदि एक बार डीएनए डैमेज हो गया then P fifty three activate होगा। तो ये एक अच्छी बात है, पी फिफ्टी थ्री एक्टिवेट होना एक अच्छी बात है, क्योंकि ये बताएगा कि डीएनए डैमेज हुआ है, आप उसको करेक्ट कर लो, टाइम देगा, ठीक है ना। यदि करेक्शंस नहीं हुआ है तो ये सेल को डेथ करवाएगा प्रोटीजोमल डिग्रेडेशंस के अंदर। जैसे घर में डस्टबिन होता है, ऐसे सेल्स के अंदर भी प्रोटीजोमल डिग्रेडेशन मैकेनिज्म्स होता है, जो चीज जो सेल मतलब कि सही नहीं हो पा रहा है उसको डेथ किया जाता है। क्यों? क्योंकि फॉल्टी जीन एक सेल से दो सेल बनाएगा, फिर दो से चार, ऐसे होते ही तो कैंसर होता है ना, मतलब जो अबनॉर्मल चीज़ें रहता है। तो केस में क्या होता है देखिए, पी फिफ्टी थ्री नॉर्मली क्या रहता है, एक रिप्रेसर के साथ बाउंड होकर रहता है। जब एक बार डीएनए डैमेज हो जाएगा रिप्रेसर से वो चलाएगा और एक्टिवेट हो जाएगा। तो स्पेसिफिकली जब भी अल्ट्रावायलेट रेडिएशंस हो गया, मतलब कि बॉडी में पी फिफ्टी थ्री रहता है, मान लीजिए ये पी फिफ्टी थ्री है, उसको रोकने के लिए एक रिप्रेसर प्रोटीन है। मान लीजिए किसी भी वजह से ये रिप्रेसर प्रोटीन से ये क्या हो गया, ठीक है ना, तो रिप्रेसर प्रोटीन से ये निकल आया, यहाँ पर म्यूटेशंस हो गया, तो सेल की आइदर ये डेथ करवाएगा, ठीक है, क्योंकि डीएनए में तो डैमेज नहीं हुआ है, सेल उसको सही नहीं करेगा, बोलेगा तो सही है, तो ये क्या करेगा, उसको प्रोटियोसोमल डिग्रेडेशन मशीनरी को भेज देगा। तो नॉर्मल जब डैमेज है तो प्रोटियोसोमल डिग्रेडेशन मशीनरी को भेजेगा तो सही है, लेकिन डैमेज नहीं है फिर भी बार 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 प्रोटियोसोमल डिग्रेडेशन मशीनरी को भेज रहा है, तो इसका मतलब है कि नॉर्मल सेल्स की डेथ हो रहा है, तो जो कि ageing करवाएगा, ठीक है। उसके बाद देखेंगे टेलोमरेज थ्योरी। टेलोमरेज क्या होता है, हमारे जो क्रोमोजोम रहता है, क्रोमोजोम की जो लास्ट एंड पार्ट रहता है टेलोमरेज, उनकी सीक्वेंसेस कुछ ऐसे रहता है, ठीक है ना। तो होता क्या है, स्पेसिफिकली जितना बार हमारे डीएनए रेप्लिकेशन करेगा टेलोमरेज, जो सोमाटिक सेल्स रहता है, सोमाटिक सेल्स में टेलोमरेज की साइज शॉर्टनिंग होता है, ठीक है ना, शॉर्टनिंग होता है। टेलोमियर रहता है, क्रोमोजोम की हिस्सा को हम टेलोमियर कहते हैं। टेलोमियर की सीक्वेंसेस हर एक रेप्लिकेशन के अंदर क्या होता है, वो आपका शॉर्ट होता रहता है। उसको मेंटेन करने के लिए एक एंजाइम्स पाया जाता है जिसका नाम है टेलोमरेज, ठीक है। तो यदि टेलोमरेज में कोई प्रॉब्लम हुआ तो ये शॉर्ट हो, होता रहेगा, तो एक टाइम आएगा एकदम टेलोमियर ही डिसअपियर हो गया तो सेल डिवाइड नहीं करेगा, ठीक है ना। तो जैसे देखिए कि टेलो टी टी ए जी जी इस तरीके से कुछ उनकी सीक्वेंसेस है टेलोमियर की, ठीक है ना। तो उसको मेंटेन करने के लिए टेलोमरेज एंजाइम्स पाया जाता है। यदि डिटोरेट हो गया तो सेल डिवाइड नहीं करेगा, senescence को चला जाएगा, ठीक है। सो टेलोमरेज थ्योरी। फिर बात करेंगे प्रोटीन इंसुलिन सिग्नलिंग, यानी कि जो हार्मोनल थ्योरी था, इसलिए तो कुछ जेनेटिक पाथवे रहता है जो कि ageing को रेगुलेट कर रहा है, जिसमें इंसुलिन ग्रोथ फैक्टर होता है। दो एनिमल बॉडी में दो जीन है, एक फॉक्सो और फॉक्सो जीन्स रहता है और डैफ टू, ठीक है। देखिए फॉक्सो एक ट्रांसक्रिप्शनल फैक्टर है। ट्रांसक्रिप्शनल फैक्टर मतलब समझ रहे हो तो डीएनए से आरएनए बनाएगा, आरएनए से प्रोटीन बनाएगा, ठीक है ना। इन्फ्लुएंस कर रहा है कि तुम आरएनए बनो, डीएनए था, डीएनए से आरएनए बनाने के, ठीक है। Activated activated then ageing occur. यदि फॉक्सो एक्टिवेटेड फॉर्म में रहा है तो क्विकली ageing हो जाएगा। इसका मतलब है क्या, यदि हम फॉक्सो को इनएक्टिव स्टेज में रखेंगे तो ageing नहीं होगा। तो उसको एक एग्जाम मतलब कि एक्सपेरिमेंट कंडक्ट करने के बाद उसकी था, देखिए एक ऑर्गेनिजम्स था जो कि ड्रोसोफिला के ऊपर उसकी एक्सपेरिमेंट कंडक्ट किया गया था। देखिए जब भी अनफेवरेबल कंडीशन है, ज़्यादातर जो लोअर ऑर्गेनिजम्स होते हैं अनफेवरेबल कंडीशंस में डॉर्मेंट स्टेज को चले जाते हैं। डॉर्मेंट स्टेज का मतलब है कि कोई फीडिंग नहीं करेंगे, मेटाबो मेटाबॉलिक जो चीज़ें चल रहा था एकदम स्लो हो जाएगा, जिंदा रहने के लिए बहुत नॉमिनल अमाउंट की एनर्जी नीड करते हैं। जब डॉर्मेंट स्टेज में रहते हैं, मतलब कि जब भी फूड कंज्यूम नहीं करते हैं, सो डाफ नॉट मतलब कि डाफ जीन जो होता है एक्टिवेट नहीं रहता है। तो डाफ जीन यदि एक्टिवेट नहीं रहेगा, डाफ रिसेप्टर, तो ये क्या करेगा, फॉक्सो जीन को भी इनएक्टिवेट कर देगा। तो यहाँ पर ageing नहीं होता है, डॉर्मेंट स्टेज में ageing नहीं आता है। लेकिन फेवरेबल कंडीशन आया, फूड उन, उनको मिल गया तो डाफ जीन एक्टिवेट हो गया। जब डाफ एक्टिवेट होगा, ये किसको एक्टिवेट करेगा, फॉक्सो को एक्टिवेट करेगा, और फॉक्सो एक्टिवेट हो जाएगा तो ageing हो जाएगा, ठीक है। तो आप ऐसे इंसुलिन सिग्नलिंग पाथवे में ऐसे दो जीन के बारे में भी लिख सकते हैं। और एक होता है एमटोर पाथवे। एमटोर भी वही मामालियन एक ट्रांसक्रिप्शनल फैक्टर वही भी होता है, insulin signalling pathway on longevity. mTOR is a protein kinase होता है which promote the translation of mRNA, यानी कि एमआरएनए से प्रोटीन बनाने के लिए वो रिक्वायरमेंट होता है, ठीक है, एमटोर के।
देखिए द इंसुलिन पाथवे जैसे ही होता है phospho and the same time active some diet जिसकी रिड्यूस करेगा एमटोर एक्टिविटी को, if mTOR reduces then giving slow the ageing slow हो जाएगा। यदि एमटो एमटोर हमारे बॉडी के अंदर उनकी अमाउंट डिक्रीज हो गया तो ageing स्लो होगा, क्योंकि उतना ट्रांसक्रिप्शन नहीं होगा, सेल उतना फंक्शन नहीं करेगा तो स्लो हो जाएगा। ठीक है, तो ये था कुछ थ्योरी के बारे में। एक्चुअली सारे थ्योरी जो होता है ना वो मिक्स्ड है, तो इसका मतलब है कि आप उसको थोड़ा इजी भी है, थोड़ा लिखने के लिए भी दिक्कत होगा, तो नोट्स आपके लिए तैयार है, उससे आप ऐसे लिख सकते हो। वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और आपकी दोस्त के साथ भी शेयर कीजिए। Thank you.